Hello all and welcome back again to modern history series. Modern history की सीरीज़ में हम लोगों ने कंटिन्यू किया हुआ था हमारा डेवलपमेंट के बारे में, जहाँ पर एजुकेशन डेवलपमेंट, एडमिनिस्ट्रेशन और तमाम तरीके के developments during the colonial eras ये हम लोगों ने देख रखे थे। <clears throat> Continue करते हैं आगे। इसी कंटिन्यूएशन में हम लोग देखेंगे आखिर में कौन से इकोनॉमिक पॉलिसीज़ और वेज निकाले गए थे, मेथड्स निकाले गए थे ब्रिटिश कॉलोनियल टाइम पे, और किस तरीके से फेस चेंज हुआ था और डेवलपमेंट्स हुए थे अलग-अलग तरीके से, चाहे वो ट्रेन हो, मतलब कि रेल डेवलपमेंट हो, या फिर बैंक डेवलपमेंट हो, या फिर जो है अदर तरीके के इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट्स हो जाएँ। तो इन लोगों के बारे में हम लोग फटाफट डिस्कस करते हैं और let us start with a pen and paper first, और फिर उसके बाद से हम लोग देखेंगे जो कंटेंट है। तो सबसे पहले अगर देखा जाए इन इकोनॉमिक्स पॉलिसीज़ को, तो जितने हमारे इकोनॉमिक पॉलिसीज़ हैं इनको हम लोग तीन फेज़ में बांट सकते हैं। तो ये इकोनॉमिक पॉलिसी को we can divide it in three phases. एक फेज़ है जिसे हम लोग बोलते हैं commercial capitalism. So this is commercial capitalism. ये जो कॉमर्शियल कैपिटलिज्म चलती है ये चलती है एटीन मतलब कि 1757 से लेकर के 1813 तक के लिए। होता क्या है कि बक्सर की वॉर होती है, battle of Buxar and battle of Plassey होती है। तो बैटल ऑफ प्लासी और बक्सर से पहले यहाँ पर जो ब्रिटिशर्स रहते हैं वो डायरेक्टली कभी भी इकोनॉमिक पॉलिसी में इन्वॉल्व नहीं होते थे, इनडायरेक्ट वे में रहते थे और एक दूसरे से आपस में लड़ा करके अल्टीमेटली उनसे दोनों से ही जो है वो कंपनसेशन वसूलते थे और इस तरीके से ये लोग अपना काम कर रहे थे। लेकिन बैटल ऑफ बक्सर के बाद से पूरा एडमिनिस्ट्रेटिव और रिवेन्यू कंट्रोल इन लोगों ने ले रखा था अपने पास, और इस तरीके से बंगाल में जो सारी पावर्स थी वो सारी की सारी पावर जो होती है वो ब्रिटिश के हाथ में आ गई थी। ब्रिटिश के आने के हाथ में यहाँ पर इन्होंने क्या किया था, इन्होंने डुअल सिस्टम निकाल के रखा था, डुअल सिस्टम या फिर डायरकी एक तरीके से बोल सकते हैं। तो ये जो डायरकी थी जहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव का जो काम है, जो प्रजा की देखभाल करनी है, वो सारा काम दे दिया गया था जो बंगाल के नवाब थे, और जितने रिवेन्यू कलेक्शन से रिलेटेड चीज़ें थी, इंटरनेशनल रिलेशन से रिलेटेड चीज़ें थी, वो सारी ब्रिटिशर्स ने अपने हाथों में ले रखी थी। और इस तरीके से यहाँ पर ब्लेम करने के लिए नवाब के हाथों में केवल और केवल ब्लेम ही आ गया था। तो आगे अगर देखा जाए तो 1813 तक ये पॉलिसी चलती रहती है, लेकिन 1813 के दौरान में इनफैक्ट 1813 से लेकर के 1833 के बीच में दो चार्टर एक्ट आए थे, charter act 1813 and charter act 1833। इन दोनों के माध्यम से अल्टीमेटली जो ईस्ट इंडिया कंपनी की एक तरीके से डोमिनेंस थी उसको ख़त्म कर दी गई थी, और अब जितने भी कैपिटलिस्ट लोग थे ब्रिटेन के, वो सारे लोग आ सकते थे यहीं पर। और इस तरीके से जो ये कॉमर्शियल कैपिटलिज्म थी 1757 से 1813 के बीच में, वो फिर पूरी तरीके से 1833 में ख़त्म हो गई थी। जो मोनोपोली ऑफ द कंपनी था, जो मोनोपोली ओवर द ट्रेड थी, वो पूरी तरीके से ख़त्म कर दी गई थी। और इस तरीके से जो ब्रिटिश साम्राज्य है, जो ब्रिटिश पावर है, वो फिर कन्वर्ट हो गई थी कॉमर्शियल कैपिटलिज्म से इंडस्ट्रियल कैपिटलिज्म की ओर में। तो सेकेंड फेज आती है इंडस्ट्रियल कैपिटलिज्म। इस इंडस्ट्रियल कैपिटलिज्म की जो शुरुआत है ऑब्वियसली 1813 से स्टार्ट होती है और 1858 तक चलती है, जब तक कि ब्रिटिश क्राउन इंडिया में नहीं आ जाता है। 1857 में वॉर होती है 1857 वाली, और फिर इस तरीके से ब्रिटिश क्राउन जो है वो इंडिया में आ जाता है। इसे इंडस्ट्रियल कैपिटलिज्म के दौरान में होता क्या है कि जितने भी इंडस्ट्रीज़ हैं जो ब्रिटेन में डेवलप हो रही होती हैं, तो इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन आ जाता है हमारे ब्रिटेन में और इंडिया में उसका निगेटिव इम्पैक्ट देखने को मिलता है। चूँकि यहाँ पर इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन हो गया है तो जितना भी रॉ मटेरियल्स वगैरह हैं वो अब इंडिया से ब्रिटेन में भेजे जाने लग गए थे और इस कारण से इंडिया में डी इंडस्ट्रियलाइजेशन स्टार्ट हो गई। तो डी इंडस्ट्रियलाइजेशन इंडिया में चल रही थी और ब्रिटेन में इंडस्ट्रियलाइजेशन चल रही थी और इस तरीके से इस इंडस्ट्रियल कैपिटलिज्म के दौरान में हमारी ये सारी चीज़ें जो होती हैं वो एक तरीके से कह सकते हैं जो हमारा हैंडीक्राफ्ट वगैरह था वो पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय हो गया। तीसरी जो फेज़ आती है वो आती है फाइनेंशियल कैपिटलिज्म के दौरान में। So this is financial capitalism. जो फाइनेंशियल कैपिटलिज्म है ये 1858 से स्टार्ट होती है, या फिर आप बोल सकते हैं कि 1860 से स्टार्ट होती है और ये जब तक इंडिया आज़ाद नहीं हो जाता है तब तक ये चलती है। यहाँ फाइनेंशियल कैपिटलिज्म में कई सारी नए थ्योरीज आते हैं, जैसे कि एक होती है जिसको बोलते हैं हम लोग ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी। इसके अलावा यहाँ पर अब डेवलपमेंट का काम स्टार्ट किया जाता है, जैसे डेवलपमेंट ऑफ रेल हो गया, रोड हो गया, इसके अलावा पोस्ट हो गया, है ना। तो ये सारी डेवलपमेंट्स वगैरह की जाती है, टेलीग्राम हो गया, टेलीफोन्स वगैरह हो गए, तो ये सारे डेवलपमेंट जो है इस फेज़ में किए जाते हैं। इस डेवलपमेंट का काम रहता है, दो मेन रीज़न है, दो मेन रीज़न इन डेवलपमेंट्स के हैं। पहला रीज़न है जो रॉ मटेरियल है उस रॉ मटेरियल को हम लोग अच्छे तरीके से, मतलब कि जो ब्रिटिशर हैं उनको अच्छे तरीके से पोर्ट के पास पहुंचाएं और पोर्ट से फिर अल्टीमेटली ये ब्रिटेन में चला जाएगा। और दूसरा रीज़न था deployment of army, deployment of army, जल्दी से जल्दी डिप्लॉयमेंट किया जा सके आर्मी का किसी एक स्टेट से दूसरे स्टेट में। और इस तरीके से ये थी मेन डेवलपमेंट की बात में कि यहाँ पर जो डेवलपमेंट्स थे वो क्यों किए जा रहे हैं, ठीक है। तो ये हमारी पूरी एक तरीके से आप बोल सकते हैं जिस्ट है। जो हमारे कॉमर्शियल फेज है, कॉमर्शियल कैपिटलिज्म, इस कॉमर्शियल कैपिटलिज्म में जो इंपॉर्टेंट लॉज हैं वो हैं Land Revenue सिस्टम्स। तो Land Revenue सिस्टम ये हमारा आया था क्रॉप, अ, दिस कॉमर्शियल कैपिटलिज्म के दौरान में। फटाफट इसको हम लोग ज़रा डिस्कस कर लेते हैं कि कौन-कौन से Land Revenue सिस्टम है। So let us start with land revenue सिस्टम। दो तीन चीज़ें यहाँ पर इंपॉर्टेंट है Land Revenue सिस्टम के दौरान में समझने के लिए। सबसे पहले तो सिस्टम कितने थे, तो हमारे पास बेसिकली तीन तरीके के सिस्टम थे। एक था जिसे हम लोग बोलते हैं permanent settlement, so this is permanent settlement. दूसरा हमारे पास था जिसको हम लोग बोलते हैं रैयतवारी सेटलमेंट, तो रैयतवारी सेटलमेंट हो गया। और तीसरी जो हमारे पास है वो है Mahalwari सेटलमेंट, तो this is Mahalwari settlement. तीनों के बारे में देख लेते हैं कि आखिर में क्या कुछ हुआ, कैसे हुआ और क्या चीज़ है। 1772 के दौरान में, 1772 के दौरान में यहाँ पर बंगाल का जो गवर्नर था वो थे वॉरेन हेस्टिंग। वॉरेन हेस्टिंग इन्होंने क्या किया था कि जो बंगाल में after partition, after sorry after battle of Plassey and Buxar, यहाँ पर जो ये डायरकी ले आकर के रखी गई थी उसको इन्होंने चेंज कर दिया। तो डायरकी से, डायरकी से अब चेंज हो करके क्या आ गया था, अब आ गया था farming system, this farming system, या फिर इसी को बोल सकते हैं हम लोग इजरेदारी सिस्टम, इजरेदारी सिस्टम, और या फिर इसी को बोल सकते हैं तालुकदारी, तालुकदारी सिस्टम, तालुकदारी सिस्टम। और 1793 में इसी चीज़ को फिर से मॉडिफाई कर दिया गया कॉर्नवालिस के द्वारा, और कॉर्नवालिस ने यहाँ पर क्या नया सिस्टम ले आ दिया, उसको बोलते हैं हम लोग Permanent सेटलमेंट। तो this is permanent settlement, permanent settlement या इसी को बोलते हैं हम लोग इस्तमदारी सिस्टम, इस्तमदारी सिस्टम। देखिए इसके अलग-अलग नाम है, तो नाम को स्पेशल फोकस आपको करना है क्योंकि एग्जामिनेशन में नाम को ही कॉम्प्लेक्स किया जाता है, अदरवाइज सिस्टम तो सेम ही है, ठीक है। तो ये हमारी Permanent सेटलमेंट के दौरान की चीज़ें हैं। तो इसमें मेन नाम जो आता है वो आता है कॉर्नवालिस का। कॉर्नवालिस ने ही पूरे सिस्टम को ये डेवलप किया था। अगर बात किया जाए ये कहाँ कहाँ पर फैला था, तो कहाँ कहाँ पर फैला था, let us change the colour, ठीक है। तो ये फैला हुआ था, मतलब कि इस सिस्टम को लगाया गया था B B O. B B O का मतलब हो गया बंगाल, बिहार एंड उड़ीसा। बंगाल, बिहार एंड उड़ीसा इस इलाके में लगाया गया था। इसके अलावा बनारस के इलाके में इससे Land Revenue कलेक्शन होती थी, और मोर इम्पॉर्टेंटली नॉर्थ कर्नाटका में, नॉर्थ कर्नाटका। देखिए ये इलाके बहुत अलग-अलग हैं और इसमें कोई ऐसा ट्रिक नहीं है, तो आपको याद ही करना होगा कहाँ कहाँ पर है। लेकिन जो मेन इलाके हैं वो बी बी ओ है, यानी बंगाल, बिहार और उड़ीसा, ठीक है। कितने एरिया में ये फैला था, तो 19% ऑफ ब्रिटिश एरिया का, जो भी ब्रिटिश एरिया है इंडिया का, ब्रिटिश इंडिया, इस एरिया में फैला हुआ था। तो 19% का ये इलाका था जहाँ पर इस पूरे के पूरे Land Revenue सिस्टम को कंट्रोल किया जाता था। यहाँ पर कंट्रोल करने में जो लोग थे वो कौन थे, वो कहे जाते थे ज़मींदार।
तो ज़मींदार को बेसिकली पावर दी गई थी कि आप लोग जो है Land Revenue सिस्टम कलेक्ट करेंगे। इसका ये एक बटा दस से एक बटा ग्यारहवां जो भाग था वो खुद रखते थे और जो बाकी बचा होता था वो दे देते थे ब्रिटिश को, ब्रिटिशर को। अब यहाँ पर ब्रिटिशर ने ज़मींदारों के ऊपर कंट्रोल करने के लिए एक लॉ निकाला था 1794 में, जिसको बुलाता है sunset law. Sunset law, sunset law का मतलब ये होता था कि सन के सेट होने तक, यानी सूर्यास्त होने तक जो भी कलेक्शन है वो ले आकर के जमा करना होता था ज़मींदारों को। अगर इनकेस वो ज़मींदार नहीं कलेक्ट कर पाते थे या नहीं जमा कर पाते थे तो, तो जो ज़मींदारी है उसकी वापस से ऑक्शनिंग हो जाती थी। तो यहाँ पर क्या है कि ऑक्शनिंग ऑफ ज़मींदारी सिस्टम ये होता था और इस कारण से अगेन जो है आपको, अ, जो ज़मींदार थे वो कहीं ना कहीं कंट्रोल में आ चुके थे ब्रिटिशर के लिए। ये ब्रिटिशर के लिए बहुत ही विन विन सिचुएशन थी। पहला, निगोशिएट नहीं करना पड़ेगा जा कर के फार्मर के साथ में, और दूसरा, इंडियन को ही एक्सप्लॉइट करने के लिए एक इंडियन अलग आ गया था। तो इंडियन पीपल को डिवाइड करने का एक बहुत ही अच्छा रास्ता इन लोगों ने निकाल लिया था। तो डिवीज़न बहुत ही अच्छे से कर दिया गया था इस Land Revenue सिस्टम के द्वारा। यहाँ पर जो ज़मींदार थे नो डाउट वो बहुत ज़्यादा प्रॉफिट ले रहे थे, और वहीं दूसरी ओर जो किसान थे वो एक्सप्लॉइट हो रहे थे। तो ये सिस्टम हुआ करता था इस Permanent सेटलमेंट के दौरान में, तो इसको आपको ध्यान रखना है। अगर हम लोग बात किया जाए कि रैयतवारी सिस्टम में क्या चल रहा था, तो रैयतवारी सिस्टम की बात अगर किया जाए तो ये लाया गया था थॉमस मुनरो के द्वारा। This is, uh, Thomas Munro, ठीक है, नाम याद रखना है, ठीक है, थॉमस मुनरो के द्वारा लाया गया था। इसके अलावा कैप्टन रीड थे एक तरीके से इस सिस्टम को चलाने वाले। तो कैप्टन रीड ने एक्चुअल में इस रैयतवारी सिस्टम को स्टार्ट किया था। तो this is captain read, इन्होंने स्टार्ट किया था इस सिस्टम को। कहाँ पर स्टार्ट किया था? तमिलनाडु में स्टार्ट किया था। जगह कौन सी थी या डिस्ट्रिक्ट कौन सा था? तो डिस्ट्रिक्ट का नाम है बारा महल, बारा महल याद रखिएगा, again this may be important. तो कैप्टन रीड ने तमिलनाडु में बारा महल में इस रैयतवारी सिस्टम को स्टार्ट किया था। इसका मतलब क्या होता था? रैयत का मतलब क्या होता है? रैयत का मतलब होता है एक तरीके से जो ज़मीन है, जो एक तरीके से पीजेंट है खुद, तो पीजेंट से यहाँ पर डायरेक्ट वसूली की जाती थी। डायरेक्टली जो है इससे मतलब जो ज़मीन है, जो रियॉट है, वो किसान की ही रहेगी और इससे Land Revenue कलेक्शन किया जाएगा डायरेक्ट फॉर्मेट में ब्रिटिशर के द्वारा। तो यहाँ पर चीज़ें होती थी और ये सिस्टम काफ़ी अच्छा भी चल रहा था, ऐसा नहीं है कि गड़बड़ चल रहा था, ये सिस्टम काफ़ी अच्छा चल रहा था और इनफैक्ट ये बहुत ज़्यादा एक तरीके से फेमस भी हो रहा था। और फेमस होने का मतलब ये था कि यहाँ पर जो ब्रिटेन का पूरे ब्रिटिश इंडिया का पार्ट है, ब्रिटिश इंडिया के, ब्रिटिश इंडिया के टोटल ये 51% पर इस तरीके का सिस्टम, इस तरीके का Land Revenue सिस्टम चलाया जा रहा था। तो ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पर क्या होगा, कि चीज़ें जो होती हैं वो रैयतवारी सिस्टम के फेवर में ज़्यादा थी। कौन कौन से इलाके थे जहाँ पर ये रैयतवारी सिस्टम चल रही थी? तो इलाके हैं तमिलनाडु, एक तो यहीं से स्टार्ट ही हुआ है। इसके अलावा मद्रास का इलाका था, बॉम्बे का इलाका था। इसके अलावा देखिए ऐसा नहीं है साउथ इंडिया में है, क्योंकि ईस्ट बंगाल में भी चलती थी, तो ईस्ट बंगाल के इलाके में ये चल रही थी, असम के इलाके में चल रही थी और कुर्ग के इलाके में ये Land Revenue सिस्टम चल रहा था। तो देखिए अगेन याद करना है, वो थोड़ा इधर उधर ज़रूर है, लेकिन अल्टीमेटली आपको याद करना है। यहाँ पे जो रिवेन्यू लिए जाते थे, जो कलेक्शन हुआ जाता था, वो 33 से 33% से 55% तक यहाँ पर टैक्स जो है वो वसूला जाता था और ये टैक्स ऑब्वियसली सीधे के सीधे ब्रिटिश के हाथों में चली आती थी। अगर हम लोग बातें किया जाए कि आखिर में ज़मींदार कितना रेवेन्यू कलेक्ट कर रहे हैं, तो रिवेन्यू कलेक्शन में देखिए यहाँ पर 10% या उससे कम केवल रिवेन्यू कलेक्शन था, जबकि Mahalwari इस रैयतवारी सिस्टम में क्या है, बहुत ज़्यादा हाई टैक्स है, 33% से 55% तक टैक्स लग जा रहा है। क्योंकि अब क्या है, बीच बिचौलिए कोई नहीं आएंगे, सीधे सीधे के सीधे कलेक्शन जो है वो किया जा रहा था। इस वजह से ये काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट था और काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से बढ़ भी रहा था आगे। अगर हम लोग बात करें हमारे नेक्स्ट Mahalwari सिस्टम के बारे में, तो महल का मतलब होता है विलेज एक ऐसे यूनिट के रूप में जब लिया जाता है, तो विलेज एक यूनिट के रूप में जब लिया जाएगा तो इसको बोला जाएगा महल्स, तो they are mahals. अब जो विलेज को यूनिट के रूप में लिए जाने का मतलब क्या है कि यहाँ पर एक कलेक्टिव रिवेन्यू बताया जाता था, कलेक्टिव कलेक्टिव टैक्स बताया जाता था कि देखो भाई इतना टैक्स है, और ये बताया किसको जाएगा, जो महल का हेड होगा, यानी कि जो विलेज का हेडमैन होता था उसको बता दिया जाता था कि देखो भाई ऐसा है, इतना रिवेन्यू कलेक्ट करना है आपको। तो अब यहाँ पर ज़्यादा लोगों को ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब डायरेक्टली जो ये हेडमैन है वो रिस्पॉन्सिबल है। हालांकि जो हेडमैन है एक तरीके से आप बोल सकते हैं ज़मींदार, लेकिन ज़मींदार का मतलब ये नहीं है कि यहाँ पर इसके अंडर में सारी ज़मीनें आ जाएंगी। ज़मींदार के अंडर में, Permanent सेटलमेंट के अंडर में क्या था कि सारी ज़मीनें ज़मींदार के अंदर में आ गई थी। रैयतवारी सिस्टम में क्या है कि पीजेंट के, फार्मर के अंडर में ही सारी की सारी ज़मीनें हैं, तो किसी के हाथ में गई नहीं है। Mahalwari सिस्टम में क्या है कि यहाँ पर ज़मीन अगेन महल की है, विलेज की ही है, तो विलेज मैन जो है वो रिस्पॉन्सिबल है, तो यहाँ पर किसी ज़मींदार वगैरह के हाथ में ज़मीन जो है वो नहीं गई है। क्लियर हो गया क्या चीज़ है। सिस्टम को स्टार्ट किसने किया था? इस सिस्टम को स्टार्ट किया गया था मैकेंजी के द्वारा। तो this is Mackenzie जिन्होंने ये Mahalwari सिस्टम स्टार्ट किया था। इसके अलावा दो और लोग भी हैं जो इम्पोर्टेंट हैं। जनरली मैकेंजी का नाम ही बुक्स में मिलता है, बट अगेन मार्टिन बर्ड एक है जो इस सिस्टम से ही रिलेटेड है, तो इनको भी याद रखना है आपको। और जेम्स थॉम्सन का नाम भी याद रखना है, तो जेम्स थॉम्सन, ये दोनों लोग भी जो है इसी जेम्स थॉम्सन इसी सिस्टम से रिलेटेड है, Mahalwari सिस्टम से ही रिलेटेड है। वही अगर रेटवारी में बात करें तो थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड ये लोग थे। बाकी यहाँ पर कॉर्नवालिस जो है वो परमानेंट सेटलमेंट की एक तरीके से बोल सकते हैं कि इन्होंने ही स्टार्ट किया हुआ था। क्लियर है। अगर बात किया जाए ये Mahalwari सिस्टम कहाँ कहाँ पर फैला था, तो ये फैला था डेक्कन के इलाके में। तो डेक्कन के इलाके में था, यूपी में था। अब यूपी में क्या है, आगरा में था। आगरा के अलावा आपका अवध के इलाके में था, ठीक है। तो इन इलाकों में, फिर आपके मध्य प्रदेश मतलब कि उस समय का मध्य प्रांत के इलाके में था, और पंजाब में बेसिकली ये फैला हुआ था। कितने एरिया में था, तो ये ब्रिटिश के लगभग लगभग थर्टी परसेंट एरिया में इस तरीके का Land Revenue सिस्टम जो है वो कलेक्ट किया जाता था। इस तरीके से इन्होंने डिवीज़न कर दिया था सोसाइटी में। तो डिवीज़न इन विलेज, विलेज में क्या है कि डिवीज़न कर दिया गया था, लोग जो है वो एक साथ एक जगह पर नहीं आते थे। तो कहीं ना कहीं इनका जो काम था डिवीज़न करने का वो तो इन लोगों ने पूरा कर ही लिया था, और साथ ही साथ इन लोगों ने क्या किया था कि एक तरीके से अपने Land Revenue सिस्टम को भी काफ़ी अच्छे से डेवलप कर लिया था। इस Land Revenue सिस्टम में चलने के बाद में अल्टीमेटली फिर जब कैपिटलिज्म जो है वो बढ़ता है, लोगों को ज़्यादा फ़ायदा दिखता है, तो ब्रिटेन में बाकी कैपिटलिस्ट भी कहते हैं कि हमें भी जाना चाहिए, और इस तरीके से चार्टर एक्ट ला दिया जाता है। चार्टर एक्ट, अ, इस 1813 का और 1833 का लाया जाता है, और इस तरीके से यहाँ पर इंडस्ट्रियल, इंडस्ट्रियल एक्टिविटी इंडिया में स्टार्ट हो जाती है। इस दौरान में इनफैक्ट 1800 से लेकर के, अ, 1800 से पहले एक तरीके से कहा जाए तो यहाँ पर इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन हो गया था। मशीन्स जो थी वो बनाई जा चुकी थी, और मशीन्स के लिए अब रिक्वायरमेंट थी रॉ मटेरियल की। तो रॉ मटेरियल को अब इंडिया या इंडिया जैसी जितनी भी कॉलोनीज़ हैं उनको रॉ मटेरियल का सोर्स बना दिया गया था। तो इंडिया में जितने भी हैंडीक्राफ्ट या फिर जो भी फैक्ट्रीज़ वगैरह लगाई गई थी वो अब ख़राब हो चुकी थी। मतलब ख़राब इन द सेंस कि उसका कोई यूज़ नहीं था, क्योंकि अब जो फिनिश्ड प्रोडक्ट है वो उनसे कोई भी लेने वाला नहीं है, क्योंकि रॉ मटेरियल की जब सप्लाई की जाएगी तो इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन के दौरान में जो इंग्लैंड में फाइनल प्रोडक्ट बनेगा उस फाइनल प्रोडक्ट की इंडिया में डंपिंग की जाएगी, और ऑब्वियस ही बात है यहाँ पर कुछ नई चीज़ें रहेंगी तो नई चीज़ों के प्रति लोग ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं। प्लस इसका रेट भी काफ़ी कम रखा गया था, जिसके कारण से अब इंग्लैंड की ही गुड्स जो है वो ज़्यादा नेम फेम कमा रही थी। तो ये तरीका अपनाया गया था और इस तरीके के माध्यम से यहाँ पर डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हो गया था इंडिया में। So this is deindustrialisation in India, deindustrialisation in India हो गया, और इंडिया के जितने भी हैंडीक्राफ्ट्स वगैरह हैं वो सब अब डिस्ट्रॉय हो गए थे। और ये सारा का सारा चल रहा था second phase of, second phase of economic policy में, जिसके बारे में ऑलरेडी we had discussed.
इकोनॉमिक, ठीक है, इकोनॉमिक जो भी है फेज़, ठीक है। फिर हमारे पास आती है third phase of economic development. Third phase में क्या होती है? थर्ड फेज में ड्रेन ऑफ वेल्थ होती है, ड्रेन ऑफ वेल्थ। अब ये जो ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी है ये शुरुआत में तो दी गई थी किसके द्वारा? शुरुआत में दी गई थी दादा भाई नौरोजी के द्वारा। तो डी बी एन का मतलब है दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी ने सबसे पहले इस ड्रेन ऑफ वेल्थ को एक तरीके से प्रोपाउंड किया था अपनी थ्योरी, और इन्होंने कई तरीके से अपनी चीज़ों को बताया था। जैसे कि इन्होंने सबसे पहले 1867 में, जिस 1867 में ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की मीटिंग हुई थी। कहाँ पर हुई थी बताइए, कहाँ हो सकती है? जहाँ पर यह एसोसिएशन बनाया गया होगा। कहाँ बनाया गया था? लंदन में बनाया गया था। तो लंदन में इस एसोसिएशन में बेसिकली इन्होंने सबसे पहले ड्रेन ऑफ वेल्थ के बारे में बताया था, और इसको इन्होंने अपने एक, एक तरीके से कह लीजिए कि स्पीक, स्पीच के रूप में बताया था, और स्पीच का नाम था इंग्लैंड डेप्ट ऑफ इंडिया। तो this is England डेप्ट ऑफ इंडिया, क्लियर। तो इसके बारे में भी आप जानते रहिए क्या चीज़ है। इसके अलावा इन्होंने कई सारे पब्लिकेशंस किए जहां पर इन्होंने अपने ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी के बारे में बताया। जैसे एक पब्लिकेशन है, अगेन थोड़ा सा कलर चेंज करते हैं, तो ये एक थ्योरी है जिसको बोलते हैं poverty and un British rule in India, poverty and un British rule in India, ठीक है। दूसरी थ्योरी है the wants and means of India, the wants and means of India, ये सारी बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। तीसरी है on the commerce of India, on the commerce of India. इन तीनों पब्लिशमेंट्स के थ्रू इन्होंने ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी को आगे बढ़ाया था, ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी को और ज़्यादा फेम में लाया था। अब देखिए यहाँ पर हमारे एक साहब है जिनका नाम है सर सैयद अहमद खां, सर सैयद अहमद खां, ठीक है, जिन्होंने अलीगढ़ मूवमेंट चलाया था, है ना, याद है कि नहीं इनके बारे में। तो सर सैयद अहमद खां ऑब्वियस सी बात है इस ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी के अगेंस्ट में ही रहेंगे। तो ये ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी के अगेंस्ट में थे और उन्होंने कहा ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सब केवल और केवल जो होता है वो, अ, इंडियंस और एक्चुअल में इंडियंस मुसलमान को जो है वो डाइवर्ट करने की कोशिश की जा रही है, ऐसा कोई भी चीज़ जो है ब्रिटिशर्स नहीं कर रहा है। एक्चुअल में जो ब्रिटिशर, अ, जो सर सैयद अहमद खां थे ये ब्रिटिशर के, अ, फेवर में आ गए थे और ऑब्वियसली उनका क्रिटिसिज्म होगा तो इनको भी बुरा लगेगा। अगर ड्रेन ऑफ वेल्थ को देखा जाए कि किस किसने फॉलो किया था या किसने किसने एक तरीके से माना था, तो एक तो हो गया दादा भाई नौरोजी जिन्होंने अपनी पूरी पब्लिशमेंट्स वगैरह दे रखी हैं। इसके अलावा उस समय के नेताजी थे जिनका नाम है सी आर दास, चितरंजन दास, है ना, जो सुभाष चंद्र बोस के, अ, एक तरीके से पॉलिटिकल गुरु भी थे, है ना, तो सी आर दास थे। इसके अलावा गोखले जी थे, गोपाल कृष्ण गोखले जो गांधी जी के गुरु जी थे। इसके अलावा आर सी दत्ता जो IAS थे, है ना। तो ये चीज़ें की गई थी।
डेवलपमेंट्स के द्वारा। इन्होंने जो दादा भाई नौरोजी थे उन्होंने इस ड्रेन ऑफ वेल्थ को एविल ऑफ एविल्स कहा। तो इतना बड़ा एविल है, एविल ऑफ एविल्स की इन्होंने मतलब, अ, एक तरीके से टाइटल दिया था इस सिस्टम को, ठीक है। इसके अलावा 1901 में जो हमारे गोपाल कृष्ण गोखले जी हैं, इन्होंने भी ड्रेन ऑफ वेल्थ को जो है बजट डिस्कशन में एक तरीके से आर्ग्यू किया था। तो इन्होंने भी आर्ग्यूड किया about this drain of wealth के बारे में। कहाँ पर किया था? बजट सेशन में किया था, तो बजट में किया था। कहाँ पर किया था? Imperial, this is imperial legislative assembly में, लेजिस्लेटिव असेंबली, ठीक है। आप लोग को पता होगा कि 1893 के दौरान में हम लोगों को जो है डिस्कशन, बजट पे डिस्कशन करने को, आ, मिल गया था, और इस तरीके से 1901 में जो होता है बजट पे डिस्कशन के दौरान में इन्होंने इस ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी को बताया था। क्लियर हो गया क्या है। इसके अलावा आर सी दत्ता ने भी अपनी एक बुक लिखी थी। आर सी दत्ता ने अपनी बुक लिखी थी जिसका नाम है economic history of India, economic history of India. और यहाँ पर भी इन्होंने भी क्या किया था कि इस ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी को जो है वो एक्सप्लेन किया था कि क्या-क्या चीज़ें हैं। क्लियर हो गया क्या है। ओके, एक और चीज़ जो आपको ध्यान रखना है, जब ये second phase of economic development चल रहा था तो इस दौरान में इन्वेस्टमेंट जो है वो यूरोप से यानी कि इंग्लैंड से बहुत ज़्यादा आने लग गया था। तो एक तरीके से बोल सकते हैं कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट ये अब आंधी के तरीके से आ गया था। अब ऑप्शन था इनको कि यार कहाँ कहाँ पर इन्वेस्ट करें, तो ऑब्वियस सी बात है रेल का डेवलपमेंट चल रहा है तो वहाँ पर करेंगे, रोड का डेवलपमेंट चल रहा है तो यहाँ पर भी करेंगे, पोस्ट का डेवलपमेंट चल रहा है तो यहाँ पर भी करेंगे। इन सब के अलावा एक और चीज़ थी, वो थी गवर्नमेंट डेप्ट। गवर्नमेंट डेप्ट में भी ये लोग एफडीआई अपना ला सकते थे, यानी कि इन्वेस्टमेंट कर सकते थे, और ये बहुत ही सेफ इन्वेस्टमेंट था। इस कारण से जो गवर्नमेंट डेप्ट थी ये बहुत ज़्यादा जो है नेम फेम में हो गई, और सबसे ज़्यादा जो इन्वेस्टमेंट किया गया था वो गवर्नमेंट डेप्ट में ही किया गया था। ये भी आपको ध्यान रखना है। क्लियर हो गया क्या चीज़ है। तो ये सारी थी पूरी Economic Policies के बारे में। तो फटाफट देख लेते हैं इसके कंटेंट को भी, आ, क्या क्या Economic Policy है। आगे समझ में आ गया होगा मोस्ट प्रॉब्ली, ठीक है, बहुत ज़्यादा टफ नहीं है, these are very simple things. तो economic colonialism and British India, R C Dutt in his work India Today had suggested three phase of economic colonialism. ध्यान रखिएगा this is R P Dutt not R C Dutt, ठीक है। तो आर पी दत्त ने यहाँ पर अपने इंडिया टुडे में इस पूरे के पूरे जो तीन फेजेस थे उसके बारे में बताया था। जैसे फर्स्ट फेज थी जो कॉमर्शियल थी, basically first phase of mercantilism जो कि 1757 से 1813 के दौरान में आई थी। तो in this phase company purchase goods at cheap rate and sold commodities at high price apart from investment of surplus revenue for purchasing finished goods for export to England. This phase coincided with the success of industrial revolution in Britain. और इस समय वही आपकी जितनी भी एक्सप्लॉयटेटिव पॉलिसीज़ वगैरह हैं, Land Revenue Policies वगैरह यहीं पर आई थी, तो Land Revenue पॉलिसी यहाँ पर कह सकते हैं।
सेकेंड फेज होती है जहाँ पर free trade and industrial capitalism आती है 1813 से 58 के दौरान में। तो this phase is marked by conversion of India as market of finished goods from Britain, और इस तरीके से रॉ मटेरियल का सोर्स बन गया था। Third phase of financial imperialism में आ जाते हैं। अच्छा, यहाँ ध्यान रखिएगा this is investment का स्टेज है, तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट जो है वो बहुत ज़्यादा आएगी या फिर बोल सकते हैं एफडीआई बहुत ज़्यादा आएगी। थर्ड फेज में आते हैं तो ये रिफ्लेक्ट करता है by the investment of surplus capital by British in India under guaranteed system. Private British capital investment in India are guaranteed for safe returns, और गवर्नमेंट डेप्ट वगैरह में ये चीज़ बहुत ज़्यादा एक तरीके से इन्वेस्ट होना शुरू हो गई थी। Best example was railways and later on plantation, banking, shipping, import export. Return of such investment constitute single biggest source of drain of wealth in Brit-, uh, to Britain, popularly known as home charges, and such capital investment were termed as public debt at India. तो ये सिस्टम लाया गया था हमारे इस पूरे इकोनॉमिक पॉलिसी के दौरान में। अगर सिस्टम देखा जाए Land Revenue सिस्टम, तो ऑलरेडी हम लोगों ने इसके बारे में डिस्कस कर लिया, तो इसको एक बार आप लोग देख लीजिएगा पीडीएफ को, जो भी इसमें सिस्टम्स वगैरह हैं ऑलरेडी हम लोगों ने इनके बारे में बहुत ही डिटेल में और जो कुछ इसमें नहीं भी लिखा हुआ है वो सारी चीज़ें हम लोगों ने डिस्कस कर ली हैं। Drain of wealth theory again we have discussed, इसको एक बार रीड कर लेते हैं because this is very very important. तो Dada Bhai Naoroji explain the drain of wealth theory in his book poverty and un-British rule in India. 1867 में हालांकि इसके बारे में सबसे पहले बताया गया था। तो it is that part of national wealth which was not available for consumption of Indians as was not, uh, and was being trade drained away to England without any economic or material return. This drain was continuous in nature. This include home charges and interest on foreign capital investment. तो एक तरीके से ये टैक्स कलेक्शन के रूप में ही निकल करके जा रहा था, फॉरेन बैंकिंग, शिपिंग, इंश्योरेंस, इन सबके फॉर्मेट में जा रही थी। होम चार्जेस में क्या क्या चीज़ें थी? एक था आपका expenditure by secretary of state and India office in London. Office खोल के रखा गया है लंदन में, लेकिन पैसा जा रहा था इंडिया से। तो एक तरीके से क्या है, बिना कुछ किए धरे पैसा जो है वो ड्रेन ऑफ वेल्थ हो रहा है। Dividend of share holders of East India Company, फिर interest on public debt, war and military expenditure, store purchase in England. तो ये सारे तरीके निकाला गया था जिसके बेसिस पे जो है ड्रेन ऑफ वेल्थ की थ्योरी जो थी वो चल रही थी। बाकी इकोनॉमिक इम्पैक्ट क्या होता है तो ये तो खैर बहुत ज़्यादा बताने की बात नहीं है। सीधे क्या है, हैंडीक्राफ्ट जो इंडस्ट्रीज़ थी वो पूरी तरीके से ख़राब हो गई थी, पूरी डिक्लाइन हो गई थी। मॉडर्न इंडस्ट्रीज़ आई तो इन लोगों का मार्केट पूरी तरीके से ख़राब कर दिया गया था। एग्रीकल्चर पर इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा ख़राब था क्योंकि एक तो Land Revenue सिस्टम बहुत ज़्यादा टफ हो गए थे और दूसरा क्या है कि इनको फोर्स लेबर कराया जा रहा था। तो यहाँ पर जो नील है बेसिकली यानी इंडिगो है उसकी कल्टीवेशन कराई जा रही थी, फोर्स्ड कल्टीवेशन कराई जा रही थी, जिसके कारण से एक तरफ जो फील्ड है वो ख़राब होते आ रहे थे और दूसरी तरफ वही जो टैक्स कलेक्शन है वो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होते आ रहा था, बहुत ही ज़्यादा टफ होते आ रहा था। और यही रीज़न था कि आगे जा करके Kheda Satyagraha, Bardoli Satyagraha, Ahmedabad and then ultimately Champaran Satyagraha, ये सब हुए थे, है ना।
Emergence of new social classes, land holders and, uh, landlord, money lender, officials, ये लोग आ गए थे, जमींदार्स वगैरह आ गए थे। इंक्रीज रूरल इंडेप्टनेस हो गई थी। Commercialisation of agricultural product of specialised crop या फिर कैश क्रॉप जो कि बेसिकली कंजम्पशन में नहीं ली जा सकती थी, जैसे कि indigo, tea, rubber, sugar cane, ये सब इस्टेब्लिश हो गई थी, जिसके कारण से अगेन लोगों में जो होता है खाना नहीं मिल रहा था और लोगों को प्रॉब्लम हो रही थी। It was a forced process where farmers were forced to sell their produce at marginal price. और ये प्राइस भी क्या है कि कौन, अ, बताता था, ये भी अगेन जो है ददनी सिस्टम होती थी जिसमें जो है ब्रिटिशर ही बताते कि कौन क्या रहेगा, है ना। तो ये तरीके अपनाए गए थे हमारे इस Economic Policy के दौरान में, जिसके कारण से बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन हो गया था। जो लोअर स्ट्रेटा है, जो किसान है, जो गरीब है, उनका बहुत ज़्यादा जो है एक्सप्लॉयटेशन हो गया था। तो ये तरीके अपनाए गए थे। अब हम लोग ज़रा देख लेते हैं कि आखिर में इंडिया में जो डेवलपमेंट्स हैं, जैसे कि रेलवे, बैंक, इंडस्ट्रीज़, इन सब में क्या चीज़ें चल रही हैं। तो फटाफट देख लेते हैं क्या कुछ चीज़ें हैं, ताकि हम लोगों को एक आइडिया मिल जाएगा कि what all things are there. तो let me take another page and, uh, let us start discussion. सबसे पहले हम लोग शुरू करते हैं और बात करते हैं बैंक के बारे में, बैंक्स का डेवलपमेंट कैसे होता है। तो देखिए, इंडिया में जो बैंक का डेवलपमेंट स्टार्ट हुआ था वो स्टार्ट हुआ था 1829 से ही। 1829 में हम लोगों ने पढ़ रखा था देवेंद्र नाथ टैगोर के बारे में, सॉरी द्वारका नाथ टैगोर के बारे में। तो जो द्वारका नाथ टैगोर थे, अब ये द्वारका नाथ टैगोर कौन है? ये द्वारका नाथ टैगोर वही है आपके जो, अ, सोसाइटी बनाई गई थी, ब्रह्म समाज वगैरह बनाया गया था हमारे राजा राम मोहन राय के द्वारा, वही ये द्वारका नाथ टैगोर हैं। ये क्या थे? एक बिजनेसमैन थे। बिजनेसमैन के थ्रू ये शेयर ट्रेडिंग वगैरह करना शुरू किया और अल्टीमेटली इन्होंने क्या किया था, सबसे पहला बैंक स्टार्ट किया था बंगाल में। और इस बैंक का नाम क्या था? इस बैंक का नाम था this Union Bank in Calcutta, Union Bank in Calcutta सबसे पहला इन्होंने बैंक लगाया था। तो अपने आप में क्या है कि बहुत बड़ा अचीवमेंट है हमारे द्वारकानाथ टैगोर का। हालांकि बुक्स में इनका मेंशन नहीं मिलता है, बट स्टिल आपको जानना चाहिए कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल इन्होंने प्ले किया था। बाकी लाला लाजपत राय वगैरह ने बाद में पंजाब नेशनल बैंक ओपन किया ही था। तो this is 1895 में पंजाब नेशनल बैंक ओपन कर दी गई थी। बैंक ऑफ इंडिया ओपन किया गया था, कभी स्टार्ट किया गया था bank of India? So this is 1906 में। इसके अलावा फिर इंडियन बैंक एक स्टार्ट किया गया था, इंडियन बैंक, और ये हुआ था आपका 1907 में, ठीक है। फिर आपका सेंट्रल बैंक स्टार्ट किया गया था, central bank, and this central bank ये कब स्टार्ट हुआ था? नाइनटीन जी-, 1911 में। फिर स्टार्ट हुआ था बैंक ऑफ मैसूर, हालांकि इसको जो है अब मर्ज कर दिया गया है, लेकिन बैंक ऑफ मैसूर हुआ करता था जो कि नाइनटीन थर्टी, थर्टीन में ओपन किया गया था। तो ये बैंक्स हैं कुछ जिनको आपको ध्यान रखना है। Again this will be very important for your prelims examination, तो ये ध्यान रखना है। फिर हमारे पास नेक्स्ट जो डेवलपमेंट्स आती हैं, अच्छा एक और एक दो चीज़ें और भी आपको ध्यान रखनी है यहाँ पर, वो ये है कि ब्रिटिशर्स ने क्या किया था कि जब वर्ल्ड वॉर वन चल रही थी, वर्ल्ड वॉर वन के दौरान में क्या हुआ था कि बहुत ज़्यादा सामान की ज़रूरत थी, मतलब जो फिनिश्ड गुड्स हैं उनकी बहुत ज़्यादा सामान की ज़रूरत थी। तो इस कारण से इन्होंने कहा कि आज देखो इंडिया में भी डेवलपमेंट करके रखा ही गया, तो इन्होंने इंडिया में एक कमीशन बना दिया था, इंडियन इंडस्ट्रियल कमीशन। तो इंडिया में एक इंडियन इंडस्ट्रियल कमीशन बना दिया और इस इंडस्ट्रियल कमीशन में एक सेकेंड यार, इंडस्ट्रियल कमीशन बना दिया गया था और इस इंडस्ट्रियल कमीशन के दौरान में इन्हें टारगेट दिया गया कि फिनिश्ड गुड कौन कौन से कैसे कैसे आप बना सकते हैं। ये किया कब गया था? ऑब्वियसली 1914 के बाद किया जाएगा, तो 1916 में किया गया था। और इस समय गवर्नर जनरल यानी कि वायसराय कौन थे? तो इस समय थे हार्डिंग। तो हार्डिंग साहब थे जिन्होंने ये इंडियन इंडस्ट्रियल कमीशन ये एस्टैब्लिशमेंट किया था। किसकी मदद से किया था? तो ये भी ध्यान रखिएगा, ये था सर थॉमस हॉलैंड के द्वारा, सर थॉमस हॉलैंड, इनके मदद से बेसिकली ये एस्टैब्लिशमेंट की थी। क्या एस्टैब्लिशमेंट थी? Indian industrial commission. तो ये नाम ध्यान रखिएगा, this is again very very important. Clear हो गया क्या है? इसके अलावा इसी दौरान में हमारे दादा भाई नौरोजी ने पर कैपिटा इनकम को कैलकुलेट किया था। तो this is per capita income क्या है, इसको कैलकुलेट किया गया था। सिमिलरली एक और साहब थे जिनका नाम था doctor V K R V, V K R V बहुत बड़ा नाम है, वी के आर वी राव। इन्होंने क्या किया था कि नेशनल इनकम को कैलकुलेट किया था। तो नेशनल इनकम को कैलकुलेट ये किया गया था doctor V K R V Rao के द्वारा, तो ये भी ध्यान रखिएगा। फिर हमारे पास नेक्स्ट जो डेवलपमेंट आती है वो आती है इंडस्ट्रीज़ को लेकर के। सो इंडियन इंडस्ट्रीज़ मतलब कि वो सारी इंडस्ट्रीज़ जिसने जो इंडियंस ने इस्टेब्लिश किया था, इंडियंस ने स्टार्ट किया था। तो कौन-कौन सी इंडस्ट्री हैं या किस किस टाइम पे डेवलपमेंट हुआ था, again super important. This is not only important for your examination, at least you should, you should have a understanding, पता होना चाहिए कि आखिर में इंडिया में कौन-कौन से लोग थे जिन्होंने कब कब क्या-क्या चीज़ें की हैं, है ना। तो 1838 में सबसे पहले इंडस्ट्रीज़ का दौर स्टार्ट होता है और इस समय सबसे पहली जो चाय थी, टी जो थी, वो सोल्ड की गई थी कहाँ पर? इंग्लैंड में, यानी कि sold in London for the first time. पहली बार जो है 1838 में चाय जो है वो लंदन में बेची गई थी। फिर 1854 के दौरान में क्या होता है? 1854 में पहली इंडस्ट्री सेटअप होती है, फर्स्ट इंडस्ट्रियल सेटअप होता है, फर्स्ट इंडस्ट्रियल सेटअप होती है, इंडियन ने किया था ऑब्वियसली। और इस समय ओपन क्या किया गया था? कॉटन इंडस्ट्री से चीज़ें स्टार्ट हुई थी, कॉटन इंडस्ट्री स्टैब्लिश किया गया था। कहाँ पर? बॉम्बे में ओपन किया गया था। कौन थे? एक पारसी थे जिनका नाम है कौवस जी, कौवस जी नाना भाई, ठीक है, कौवस जी नाना भाई, इनका नाम याद रखिएगा। हालांकि एनसीईआरटी वगैरह में हर जगह पर इनका नाम मेंशन है, so this is again very important.
फिर 1854 से ही ये जो डेवलपमेंट है उसकी आंधी आ गई थी। 1857 में फिर एक एक्सप्रेस मिल लगाई जाती है। एक्सप्रेस मिल कहाँ पर लगाई जाती है? बॉम्बे में लगाई जाती है। बॉम्बे नहीं, नागपुर में लगाई जाती है। तो this is express mill Nagpur में लगाई जाती है और इनके रहते हैं जमशेद टाटा। जमशेद टाटा ने बेसिकली ये एक्सप्रेस मिल लगाई रहती है। 1855 के दौरान में एक जूट मिल लगाई जाती है। तो फर्स्ट जूट फैक्ट्री ये ओपन की जाती है। फर्स्ट जूट फैक्ट्री ये ओपन की जाती है आपकी कहाँ पर? सेरामपुर में। सो this is Serampore. और ये सेरामपुर कहाँ है? बंगाल में है। इसके तो बताने की ज़रूरत ही नहीं है, इसको लेके कई सारे वॉर हुए हैं। और ये इस्टेब्लिश की गई थी जॉर्ज ऑकलैंड के द्वारा। जॉर्ज ऑकलैंड हमारे वॉयसराय थे, इनफैक्ट गवर्नर जनरल भी बोल सकते हैं आप। तो ये जॉर्ज ऑकलैंड के द्वारा स्टार्ट किया गया था। फिर डेवलपमेंट थी 1907 में। 1900 में टाटा आयरन एंड स्टील ये स्टार्ट किया था। Tata iron and steel industry किसकी है? जमशेद टाटा की है। खैर इसमें बताने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, this is very important. 1904 में फिर सीमेंट फैक्ट्री लगाई जाती है। तो this is cement factory कहाँ पर लगाई जाती है? ये लगाई जाती है चेन्नई में। So this is again important, ध्यान रखिएगा, चेन्नई में लगाई जाती है। 1859 के दौरान में एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि एक पेपर मिल सेटअप किया गया था ब्रिटिशर के द्वारा। पेपर मिल सेटअप किया गया था कहाँ पर? बंगाल में सेटअप किया गया था। और किसके द्वारा सेटअप किया गया था? डॉक्टर विलियम कैरी के द्वारा किया गया था। विलियम कैरी, ठीक है, कैरी मिनाटी, हाँ, तो कैरी के द्वारा किया गया था, डॉक्टर विलियम कैरी के द्वारा ये इंडस्ट्रियल सेटअप किया गया था। This is again very important, ठीक है, ये सारी चीज़ें देख लीजिएगा आप लोग, याद करना है, इसमें कोई अदर ऑप्शन नहीं है। अब हम लोग देख लेते हैं कि आखिर में रेल का किस तरीके से डेवलपमेंट हुआ है और क्या-क्या चीज़ें डेवलपमेंट में की गई हैं। तो रेल के डेवलपमेंट में अगर हम लोग आया जाए तो दो कारण से इसका डेवलपमेंट किया गया था। एक, रॉ मटेरियल को हम लोग ट्रांसफ़र कर सके तेज़ी से, और दूसरा था डिप्लॉयमेंट ऑफ आर्मी, कि कहीं पर अगर ज़रूरत पड़ी है, क्योंकि उस समय टाइम पीरियड बहुत ख़राब चल रहा था ब्रिटिशर के हिसाब से और कई जगहों पर छोटे-मोटे विवाद होते रह रहे थे, तो डिप्लॉयमेंट ऑफ आर्म्ड फोर्सेस करना बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से करना ज़रूरी हो गया था। सो इसके लिए जो होती है ट्रेन को उठाया गया था। ट्रेन डेवलप करने के लिए सबसे पहला प्रपोजल इंग्लैंड में आता है 1845 में। यहाँ पर जो इंग्लैंड के संसद रहती है इंग्लैंड में, सबसे पहला प्रपोजल आता है कि यार हमें जो है इंडिया में जो ट्रेन है उसको डेवलप करना चाहिए। तो इंडियन ट्रेन को डेवलप करने की बात आती है। फिर 1853 में क्या होता है, बना दिया जाता है। क्या नाम रहता है? Great Indian peninsula. तो this is great Indian peninsula. और इस ग्रेट इंडियन पेनिनसुला के थ्रू कहाँ पर चलाई जाती है ट्रेन? बॉम्बे टू थाने। तो बॉम्बे टू थाने यहाँ पर चलाई जाती है। 20 किलोमीटर है, बहुत ही छोटा इलाका है। इनफैक्ट आज के डेट में जाएंगे तो लोकल चलती रहती है वहाँ पर।
तो 20 किलोमीटर बॉम्बे टू थाने ये चलती है। 1854 में क्या होता है कि इसे एक्सटेंड कर दिया जाता है, एक्सटेंड कर दिया जाता है ग्रेट इंडियन पेनिनसुला को थाने से अब ये मतलब बढ़ा दिया जाता है और कल्याण तक कर दिया जाता है। बॉम्बे से अब ये कल्याण तक चली जाती है, कल्याण तक, ठीक है। अगेन ये कुछ जो मतलब नियर अबाउट 32 माइल्स हो गया है, लगभग लगभग 40 से 50 किलोमीटर है बॉम्बे से कल्याण। तो अगेन वो जो लोकल ट्रेन्स है वो सब यहाँ पर जाती हैं। इसके अलावा एक और चीज़ काम कर दिया गया था, नया डेवलपमेंट किया गया था बंगाल ट्रेन में। तो बंगाल में भी ट्रेन लगा दी गई थी, नाम था East Indian Railway, East Indian Railway ये जो है वो लगाई गई थी। कहाँ से कहाँ तक? कैलकाटा से रानीगंज तक। तो this is Calcutta to Raniganj. क्यों किया गया था ये? सीधी सी बात है, रॉ मटेरियल को एक्सपोर्ट करने के लिए, क्योंकि रानीगंज जो है वो मिनरल का सोर्स है, तो यहाँ पर एक्सप्लॉयटेशन करने के लिए बनाया गया था। 1900 में क्या हुआ कि जितनी कर्जन का टाइम चल रहा है इस समय और जितने भी रेल हैं उनका एक बड़े लेवल पर लार्ज एक्सपेंशन कराया गया था। तो लार्ज एक्सपेंशन ऑफ रेलवेज यहाँ पर चल रहा था। 1905 में क्या होता है, 1905 में एक रेलवे बोर्ड की स्थापना कर दी जाती है। तो रेलवे बोर्ड जो है वो इस्टेब्लिश हो जाता है और इस तरीके से रेलवे का पूरा डेवलपमेंट हो जाता है। और ये थी पूरी हमारी डिस्कशन जिसमें हम लोगों ने बेसिकली Economic Policies और development of industries, rail and banks के बारे में बात किया। कोई डाउट रहेगा तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ईमेल और टेलीग्राम चैनल की लिंक दी गई है, तो उसको आप लोग फटाफट ज्वाइन कर लीजिएगा। और बाकी आप मेंबरशिप ले सकते हैं, यूट्यूब पर जा कर के gs मेंबरशिप ले सकते हैं to access the other videos and PDF materials for these history lectures. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.